नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप news4Nation पर। Upendra Kushwaha के पास ताकत तो बहुत है, लेकिन उस ताकत का असर कम है। bihar की राजनीति में पिछले कुछ दिनों से Upendra Kushwaha चर्चा के केंद्र में हैं। जदयू में जो हालत हो गई है उसके बाद उनका जदयू में कंटिन्यू कर पाना मुश्किल लग रहा है, लेकिन अपने हक और अपना अधिकार मांगने वाले Upendra Kushwaha अब क्या करेंगे, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। बड़ी बात यह है कि Upendra Kushwaha को लेकर के bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar या फिर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह सब साफ कर चुके हैं। Upendra Kushwaha के बड़बोलेपन या फिर उनके बयानों से पार्टी इत्तेफाक नहीं रखती है, या फिर कहें कि पार्टी के बड़े नेताओं को ये बयान पसंद नहीं है। Upendra Kushwaha जो बात कह रहे हैं उन बातों से पार्टी के बड़े नेताओं को कोई फर्क भी नहीं पड़ता है। जाहिर तौर पर बड़े नेताओं की अगर बात करें तो उनके हिसाब से पार्टी बड़ी मजबूत हो गई, Upendra Kushwaha कमजोर होने की बात कर रहे हैं। डील वाली बात पूछ रहे हैं तो इधर से डील जैसी कोई बात ही नहीं है, ये कहा जा रहा है। ऐसे में Upendra Kushwaha को लेकर के जो खबरें हैं उन खबरों की अगर बात करें तो Upendra Kushwaha अपनी राजनीति में इतने आगे बढ़ गए हैं कि अब जदयू में उनका कंटिन्यू करना मुश्किल हो गया है। हालांकि अभी तक पार्टी में वो बने हुए हैं। Upendra Kushwaha ने अपनी पूरी राजनीतिक करियर में नौ बार चुनाव लड़ा, जिसमें सात बार वह चुनाव हार गए। महज दो बार ही उन्होंने चुनाव जीता। पहली बार वो दो हज़ार में समता पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर वैशाली जिले की जंदाहा विधानसभा सीट जीतकर विधायक बने थे। वहीं दूसरी बार Upendra Kushwaha साल दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में काराकाट सीट जीत करके सांसद बने थे। इसके अलावा दो हज़ार दस में वह राज्यसभा के सांसद बने और दो हज़ार इक्कीस में विधान परिषद के सदस्य बने। हालांकि Upendra Kushwaha के नाम पर यह रिकॉर्ड जरूर है कि वह चारों सदनों में रह चुके हैं। bihar में Upendra Kushwaha की सियासी जमीन पर कितनी पकड़ है, इसे मुख्यमंत्री Nitish Kumar और खुद Upendra Kushwaha बखूबी जानते हैं। bihar में वोट बैंक को नापने का थर्मामीटर उनकी जाति होती है और ऐसे में Upendra Kushwaha की अपनी जाति कुशवाहा समाज पर कितनी पकड़ है, इस बात का पता दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से चल जाता है, जहां Upendra Kushwaha ने अपने पूरे राजनीतिक जीवन में सबसे बड़ी कामयाबी हासिल की थी। भाजपा ने Upendra Kushwaha की पार्टी आरएलएसपी को तीन सीटों पर चुनाव लड़वाया था। Upendra Kushwaha की पार्टी तीनों सीटों पर चुनाव जीतने में कामयाब थी। Upendra Kushwaha को सौ फीसदी जीत हासिल हुई थी। उनकी पार्टी को इस पूरे चुनाव में तीन फीसदी वोट हासिल हुए। हालांकि चौबीस लोकसभा जो चौदह का लोकसभा चुनाव था उसमें सभी पार्टियों ने अलग-अलग चुनाव लड़ा था। यूपीए गठबंधन को उनतीस दशमलव सात फीसदी वोट मिले थे, वहीं Nitish Kumar की जदयू को सोलह फीसदी वोट मिले थे। bihar में एनडीए, जिसमें एलजेपी, आरएलएसपी, बीजेपी शामिल थी, उन्हें करीब उनचालीस फीसदी वोट मिले थे। फिर दो हज़ार पंद्रह में बीजेपी ने अपनी सहयोगी पार्टी आरएलएसपी को तेईस सीटों पर चुनाव लड़वाया। इस पूरे चुनाव में Upendra Kushwaha मात्र दो सीटों पर ही चुनाव जीत सके और उनका वोट परसेंटेज घट करके दो दशमलव पाँच फीसदी हो गया।
इस चुनाव में Nitish Kumar और लालू यादव की जोड़ी ने महागठबंधन को बड़ी जीत दिलवाई थी। Upendra Kushwaha की असल परीक्षा 2019 के लोकसभा चुनाव से शुरू हुई। 19 के लोकसभा चुनाव से पहले Upendra Kushwaha एनडीए में थे, केंद्र में राज्य मंत्री भी रहे, लेकिन जैसे ही Nitish Kumar एनडीए का हिस्सा बने, Upendra Kushwaha ने एनडीए से अपने रास्ते अलग कर लिए। Upendra Kushwaha ने दिसंबर 2018 में केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा देकर के आम चुनाव से पहले महागठबंधन का हिस्सा वो बने। आरजेडी और कांग्रेस ने 2019 के लोकसभा चुनाव में Upendra Kushwaha की पार्टी को पाँच सीटों पर चुनाव लड़वाया। इस चुनाव में नरेंद्र मोदी का जादू सबके सिर चढ़कर बोला और Upendra Kushwaha सहित bihar में महागठबंधन का सुपड़ा साफ हो गया। जहां बीजेपी, जदयू और एलजेपी ने मिलकर के उनचालीस सीटें जीती, वहीं कांग्रेस को एकमात्र सीट पर संतोष करना पड़ा। फिर 2020 में bihar विधानसभा चुनाव में Upendra Kushwaha ने अपनी पार्टी को नए प्रयोग में डाला। ना तो आरएलएसपी एनडीए के पक्ष में थी और ना ही यूपीए के पक्ष में। Upendra Kushwaha ने बसपा, समाजवादी पार्टी, ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम के साथ मिलकर के ग्रैंड डेमोक्रेटिक सेकुलर फ्रंट के नाम से तीसरा मोर्चा बनाया। आरएलएसपी ने उन निन्यानवे सीटों पर चुनाव लड़ा और ओवैसी ने मात्र 20 सीटों पर चुनाव लड़ा। Upendra Kushwaha इस चुनाव में औंधे मुंह गिरे, उन्हें एक भी सीट नहीं मिली। वहीं ओवैसी ने अपने 20 सीटों में से पाँच सीटों पर जीत हासिल की। अब Upendra Kushwaha के लिए bihar की राजनीति में बहुत कुछ बचा नहीं था। ऐसे में अपनी सियासी ज़मीन को तलाशते हुए तीसरी बार Nitish Kumar के कैंप में चले गए, जहां मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने उन्हें पहले जदयू का केंद्रीय संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष और फिर बाद में एमएलसी बनवाया। समता पार्टी के संस्थापक रहे Upendra Kushwaha. Nitish Kumar जॉर्ज फर्नांडिस ने जब वह पार्टी का नाम बदलकर जनता दल यूनाइटेड किया तो वह पार्टी एनडीए के घटक दल के तौर पर थी। bihar में Nitish Kumar, शरद यादव, जॉर्ज फर्नांडिस, Upendra Kushwaha जैसे सरीखे नेता लालू यादव के विरोध में अपनी पार्टी को मजबूत कर रहे थे। खासतौर पर Nitish Kumar पार्टी में बड़े नेता हो चुके थे, केंद्रीय मंत्री भी रह चुके थे। लालू यादव के विरोध में सभी विरोधी दलों को एकजुट करके 2005 में bihar में सरकार बनाने में कामयाबी हासिल की। तब से लेकर अब तक Nitish Kumar की राजनीति लालू के खिलाफ ही चलती रही है। बीच में पंद्रह के चुनाव में Nitish Kumar लालू यादव के साथ समझौता करके साथ आए, तुरंत बाद ही फिर वो एनडीए में लौट गए। बाद के दिनों में फिर विधानसभा चुनाव में एनडीए के साथ रहे, लेकिन हाल के करीब छः महीने पहले उन्होंने फिर से कहें कि एक बार महागठबंधन का रुख किया है। Nitish Kumar ने जैसे ही तेजस्वी यादव को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया, उसके बाद से Upendra Kushwaha इस मुहिम में जुट गए कि एक बार फिर लालू यादव के हाथ में पूरी सत्ता चली जाएगी। तो पिछले सत्रह अठारह सालों से लालू विरोध में थे, वह कहाँ जाएंगे? Upendra Kushwaha अपने हक की बात इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि Nitish Kumar की जाति कुर्मी से ज़्यादा कुशवाहा का वोट प्रतिशत ज़्यादा है। bihar में कुशवाहा और कुर्मी मिलाकर टोटल बारह फीसदी वोट बैंक है, जो सीधे 2005 से लेकर अब तक Nitish Kumar से जुड़ा हुआ है, जिसमें कुर्मी महज तीन फीसदी, बाकी के नौ फीसदी कुशवाहा हैं, जो Nitish Kumar को लेकर एकजुट रहा है। ऐसे में Upendra Kushwaha ने अपनी बड़ी हिस्सेदारी को दर्शाते हुए यह बात कही, उनका हक जदयू में ज़्यादा है, क्योंकि अब तक कुशवाहा कुर्मी ने मिलकर ही Nitish Kumar को bihar का मुख्यमंत्री बनाए रखा है, इसलिए बड़े भाई के कहने पर छोटा भाई अपने हक को नहीं छोड़ेगा। तो Upendra Kushwaha की ताकत कितनी है आप समझ गए। नौ बार के चुनाव, सात बार की हार, सिर्फ दो बार की जीत, Nitish Kumar का साथ और Nitish Kumar के खिलाफ, सब कुछ विस्तार से बताया। अब Upendra Kushwaha के पास रास्ते गिने चुने बचे हैं, अब देखना होगा कि वो फैसला क्या करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।